Hello everyone, welcome again. This is our lecture number five of chapter light. Last lecture में हमने प्लेन मिरर के बारे में पढ़ा था और ये क्लास सेवन का लास्ट लेक्चर होगा जिसमें हम कलर्स के बारे में पढ़ेंगे। कलर्स के बारे में पढ़ने से पहले हम लोग सबसे पहले constituent colours of white light के बारे में पढ़ते हैं। अब देखिए, जब भी एक वाइट Light को एक प्रिज्म के थ्रू पास किया जाता है तो वो अपने डिफरेंट सेवन कलर्स में ब्रेक हो जाती है। ठीक, जब भी हमने एक वाइट Light को पास किया प्रिज्म के थ्रू तो वो प्रिज्म के थ्रू जाके सेवन डिफरेंट कलर्स में ब्रेक हो जाती है। इसका मतलब जो वाइट Light होती है वो कितने कलर्स कंटेन की होती है? सेवन डिफरेंट कलर्स कंटेन की होती है। हम्म, तो हमने देखा कि जब वाइट Light प्रिज्म के थ्रू पास हुई, प्रिज्म के बारे में आप अगले नेक्स्ट क्लासेस में पढ़ेंगे, तो वो सेवन डिफरेंट कलर्स में ब्रेक हो गई। ये जो सेवन डिफरेंट कलर्स हैं, ये सेवन डिफरेंट कलर्स हैं V I B G Y O R. VIBGYOR नाम से आप इसको लर्न करते हैं, जहां V stand for violet, I stand for indigo, B stand for blue, G stand for green, Y stands for yellow, O stands for orange and R stand for red. Means white light कौन से सेवन डिफरेंट कलर्स कंटेन करती है? Violet, indigo, blue, green, yellow, orange, red. देखिए, जो भी हमारी ये लाइट्स हैं जिसको मैंने विबग्योर बोला, यही वो लाइट्स हैं जिसको हमारी आईज सेंस कर सकती हैं। That means इन्हीं लाइट्स को हम लोग क्या बोलते हैं? Visible range of light. Visible range of light. इस वेवलेंथ की Light को हमारी आईज सेंस कर सकती है, ह्यूमन आईज सेंस कर सकती है, इसलिए इस रेंज ऑफ Light को हम क्या बोलते हैं? Visible range of light. अब जो भी लाइट्स हैं, ये सारी की सारी लाइट्स, ठीक, ये जो अलग-अलग कलर्स हैं, इन कलर्स को हम फर्दर टू डिफरेंट टाइप्स में कैटेगराइज करते हैं। पहला पार्ट है आपका Primary colours और सेकेंड पार्ट है आपका secondary colour, secondary colours.
Okay, अब आगे Primary colours देखते हैं। अब Primary colours क्या होते हैं? The colours by the mixing of which taking two at a time in different proportion we can get all colours are called primary colours. Means ऐसे कलर्स जिनके मिक्सचर से हम दुनिया के हर एक कलर्स को प्राप्त कर सकते हो, ठीक है। Taking two at a time in different proportion, then these types of colour is called primary colours. Okay, अब देखते हैं आगे किन कलर्स को हम Primary colours बोलते हैं। तो basically red, green, blue, these three colours are called primary colours. अब हम कैसे जानते हैं कि यही कलर Primary colours हैं? तो मैंने एक खासियत आपको बताई कि अगर इन तीनों कलर्स को taking two at a time in different proportions अगर हम मिक्स करते हैं तो हमको सारे के सारे कलर्स मिल सकते हैं। और दूसरी खासियत क्या है, किसी और कलर्स के मिक्सर से हम इन कलर्स को वापस से प्राप्त नहीं कर सकते। We can not get these colours on mixing any of the two colours. तो इस तरह के कलर्स क्या कहलाएँगे हमारे? Primary colours कहलाएँगे। Primary colours की एक खासियत और है, क्या खासियत है? If we mix all the three primary colours in equal proportion then we will get the white colour. क्या बोला मैंने? If we will mix all the three primary colours, primary colours in equal proportion, then we will get white color. तो अभी Primary colours क्या होते हैं इसका आइडिया आप सभी को पता लग गया होगा। सिंपल सी बात है, मैंने क्या बोला कि ऐसे कलर्स जिनकी हेल्प से हम दुनिया के सारे कलर्स बना सकते हो वो कलर्स कहलाएँगे Primary colours, पहली चीज। दूसरी चीज क्या बोली मैंने, जो कि वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है, कि दुनिया के और किसी भी कलर्स को मिक्स करके हम वापस से इन कलर्स को नहीं बना सकते, इसीलिए ये कलर्स क्या कहला रहे हैं? Primary colours. इनकी एक और खासियत क्या है कि अगर इन तीनों कलर्स को हम इक्वल प्रोपोर्शन में ऐड करते हैं तो फिर हमको कौन सा कलर मिलता है? वाइट कलर मिलता है। अब क्योंकि इन कलरों से हमको बाकी के कलर हम बना सकते हैं, इसीलिए इन कलर्स को और क्या बोलते हैं? बेसिक कलर्स भी बोलते हैं। तो these colours are also called basic colours. These colours are also called, called basic colours. Okay, अब हम secondary कलर देखेंगे। What are secondary colours? The colours produced by mixing of two primary colours are known as secondary colours. Means अभी हमने जिन तीन Primary colours की बात की है, अगर उनमें से किसी दो Primary colours को हम मिक्स करते हैं in different proportions, then we will get different types of secondary colours. Okay, example देखते हैं हम। अगर हम लोग मिक्स करते हैं रेड कलर को और हम लोग मिक्स करते हैं ग्रीन कलर को in equal proportion. Equal proportion की बात कर रहा हूँ, that means अगर हमने इसकी क्वांटिटी और इसकी क्वांटिटी सेम लेनी है तो रेड और ग्रीन को अगर इक्वल प्रोपोर्शन में मिक्स करेंगे तो हमें जो कलर मिलेगा वो मिलता है येलो मिलता है। ये आप एक्सपेरिमेंटली भी कर सकते हैं किसी भी white colour, sorry water colour से, ठीक। तो रेड और ग्रीन को अगर हमने इक्वल प्रोपोर्शन में मिक्स किया तो ये हमारा येलो कलर देता है। रेड हमारा कौन सा कलर है? Primary colour. ग्रीन हमारा कौन सा कलर है? ये भी Primary कलर है, ठीक है। येलो कैसा कलर है हमारा? क्योंकि हमने दो Primary कलर को मिक्स किया है उससे येलो मिल गया, तो येलो हमारा कैसा कलर हो गया? Secondary colour. तो होपफुली आपको secondary colours क्या होते हैं ये समझ में आ रहा होगा कि अगर हम लोग किसी दो Primary colours को मिक्स करते हैं इन डिफरेंट प्रोपोर्शंस, अगर मैं इस प्रोपोर्शन को चेंज करूंगा तो ज़रूरी नहीं कि हमको येलो मिले, ठीक, इक्वल प्रोपोर्शन में ही ऐड करने पे हमको येलो कलर मिलेगा। अब हम कुछ बेसिक कलर फॉर्मूला देखेंगे अभी तक जो हमने पढ़ा था उसके पर, ठीक है, अभी तक जो हमने पढ़ा उसके बेसिस पे, जैसे कि हमने Primary कलर का देखा था कि अगर हम red plus green plus blue, यहाँ देखिए मैंने रेड को किससे रिप्रेजेंट किया है? आर से, ब्लू ग्रीन को किससे रिप्रेजेंट किया? जी से। आगे भी मैं ऐसा लिखूंगा इसलिए मैं पहले लाइन में ऐसा लिख दे रहा हूँ। ब्लू को किससे रिप्रेजेंट किया है मैंने? बी से। अगर हम रेड ब्लू ग्रीन को इक्वल प्रोपोर्शन में ऐड करेंगे तो हमें कौन सा कलर मिलेगा? वाइट कलर मिलेगा, ठीक, कौन सा कलर मिलेगा? वाइट कलर मिलेगा। अब देखिए आगे, अगर मैं रेड और ग्रीन को ऐड करता हूँ, रेड प्लस ग्रीन ऐड करता हूँ, तो अभी हमने देखा था हमको कौन सा कलर मिल रहा था? येलो कलर मिल रहा था, ठीक। अगर मैं रेड के साथ और कौन सा कलर ऐड कर सकता हूँ? ब्लू भी ऐड कर सकता हूँ। तो अगर मैं रेड के साथ ब्लू को ऐड करता हूँ तो मुझे कौन सा कलर मिलता है?
मैगेंटा कलर। अब ये मैगेंटा कलर क्या होता है? Magenta colour is little bit आपका पिंक कलर जैसा होता है, एग्जैक्ट पिंक नहीं होता, ठीक, लिटिल बिट पिंक की तरह होता है, उसको हम लोग क्या बोलते हैं? मैगेंटा कलर, ठीक। और देखिए नेक्स्ट फॉर्मूला, अभी रेड के साथ ग्रीन को कर लिया, रेड के साथ ब्लू को कर लिया, मीन्स रेड के साथ दोनों का हो गया। अभी ग्रीन और ब्लू का एक साथ मिक्सिंग बचा हुआ है, तो अगर मैं ग्रीन के साथ ब्लू को मिक्सिंग करता हूँ तो यहाँ से मुझे जो कलर मिलता है वो होता है कयान कलर। और कई जगह आप इसको देखेंगे तो इसको एक्वा कलर भी बोलते हैं, that means ये थोड़ा बहुत स्काई ब्लू कलर में होता है। तो हमने क्या क्या फॉर्मूला देखा, अगर रेड ग्रीन ब्लू को इक्वल प्रोपोर्शन में ऐड किया तो हमको वाइट कलर मिलता है, ये आपके Primary colours की प्रॉपर्टी है। अगर हमने रेड और ग्रीन को ऐड किया तो हमें येलो कलर मिलता है। अगर हम रेड और ब्लू को ऐड करते हैं तो हमें मैगेंटा कलर मिलेगा। ओके, और अगर हम ग्रीन और ब्लू को ऐड करेंगे तो हमें कौन सा कलर मिलेगा? कयान कलर मिलेगा। ओके, अब हम कॉम्प्लीमेंट्री कलर्स के बारे में देखेंगे। What are complementary colours? Suppose if we add two colours and we will get the white colour, then these two colours are complementary to each other. ठीक, when two colours are added to produce white colour they are called complementary colours. ठीक, अभी कौन कौन से कलर कॉम्प्लीमेंट्री कलर्स हैं उनके लिए हम वो फॉर्मूले देखेंगे जो बेसिक फॉर्मूले अभी हमने लिखे हुए थे। ठीक, देखिए कौन कौन से कलर्स कॉम्प्लीमेंट्री कलर हैं। देखिए red green plus blue white देता है, ठीक, रेड और ग्रीन येलो दे रहा है, ठीक, तो मैं येलो में अगर रेड और ग्रीन, अगर येलो में मैं ब्लू को ऐड कर दूं तो व्हाइट मिल जाएगा। अगर मैं यहां ब्लू को ऐड करता हूं तो देखिए क्या मिलेगा, येलो क्या है, रेड प्लस ग्रीन है, ठीक, तो red plus green plus blue फिर से क्या मिल गया हमको, व्हाइट कलर मिल गया। तो अगर हमको येलो और ब्लू को ऐड करने में व्हाइट कलर मिल रहा है, that means yellow and blue colours are, blue colour are complementary to each other, ये दोनों एक दूसरे के कॉम्प्लीमेंट्री कलर हैं। सिमिलरली बात की जाए अगर अभी हम रेड और ग्रीन का ले ली, अगर रेड और ब्लू को ऐड किया है तो हमको क्या मिला, मैगेंटा कलर, मैगेंटा कलर। और मैगेंटा कलर में देखिए हम और क्या ऐड कर दें, हम अगर हम इसमें ग्रीन कलर ऐड कर देते हैं, मैगेंटा कलर में अगर हम ग्रीन कलर ऐड कर रहे हैं तो देखिए मैगेंटा में ऑलरेडी क्या है, रेड और ब्लू है, और फिर वापस इसमें ग्रीन ऐड हो गया तो रेड ब्लू और ग्रीन तीनों ऐड होकर क्या हो जाएगा, व्हाइट कलर हो जाएगा। फिर हम यहां से क्या कहेंगे, यहां से जैसे हमने बोला था कि yellow and blue are complementary colour, complementary colours. ठीक उसी तरीके से हम यहां क्या बोलेंगे, Magenta and green are complementary colour, complementary colours. और लास्ट वाला आप फॉर्मूला देखो, उसमें आप देख सकते हो ग्रीन और ब्लू को ऐड करके हमको कयान कलर मिला। अब इस कयान कलर में देखिए आप ध्यान से, ठीक, इसमें अगर हम रेड ऐड कर दें तो ग्रीन ब्लू आपका कयान हो गया, ये आपका कयान हो गया, और वापस से इसमें रेड ऐड हुआ तो ये क्या हो जाएगा, वाइट कलर हो जाएगा। तो cyan colour plus red colour, इसको ऐड करने पे हमको क्या मिल गया, वाइट कलर। तो हम फिर से यहाँ से क्या कह सकते हैं, सेम वही बात कि cyan and red are complementary colours. तो यहाँ से हमको बेसिकली आइडिया लग गया होगा कि कॉम्प्लीमेंट्री कलर्स क्या होते हैं, और ये हमारा एक फॉर्मूला तैयार हो गया है कॉम्प्लीमेंट्री कलर्स को फाइंड करने का कि अगर हम येलो और ब्लू को ऐड करते हैं तो वाइट मिलता है, that means yellow and blue colours are complementary. अगर हम मैगेंटा और ग्रीन को ऐड करते हैं तो फिर हमको वाइट मिलता है, that is magenta and green are complementary. ठीक, अगर हम लोग कयान और रेड को ऐड करते हैं तो वाइट कलर मिलता है, that means cyan and red are complementary. ठीक है, यहाँ स्पेलिंग थोड़ी ठीक कर लीजिएगा। ओके ओके, अब नेक्स्ट टॉपिक हम जो पढ़ेंगे वो पढ़ेंगे appearance of colour of an object. Means जो भी ऑब्जेक्ट होता है उसके कलर की अपीयरेंस, कोई पार्टिकुलर कलर हमको क्यों दिखती है ये हम समझेंगे। ठीक है, जैसे कि अगर मैं सिंपल सी बात करूं अगर कि ग्रीन लीफ अगर मैं बात करता हूं तो ग्रीन लीफ मुझे ग्रीन कलर की ही क्यों दिखती है, किसी और कलर की क्यों नहीं दिखती? तो इसके बेसिस या इसके पीछे दो फिनोमेना वर्क करता है, एक आपका एब्जॉर्प्शन का, एब्जॉर्प्शन, और दूसरा आपका वर्क करता है रिफ्लेक्शन का। ठीक, अब एब्जॉर्प्शन का फिनोमेना वर्क करेगा और दूसरा क्या वर्क करेगा आपका रिफ्लेक्शन का। अब देखिए, मैंने आपको क्लास के स्टार्टिंग में, इस वीडियो लेक्चर की सीरीज के स्टार्टिंग में आपको एब्जॉर्प्शन और रिफ्लेक्शन का बेसिस बताया था। ठीक, absorption means when the colours are absorb in any body. ठीक, अब ग्रीन कलर की लीफ ग्रीन कलर की क्यों दिख रही है? अगर उस पर व्हाइट Light हम फॉल करा रहे हैं लेट से, तो वो ग्रीन कलर की इसलिए दिख रही है क्योंकि व्हाइट Light फॉल कराई means seven constituent colours fall कराया। ग्रीन कलर की लीफ ग्रीन कलर की इसलिए दिख रही है क्योंकि बाकी के कलर्स उसने एब्जॉर्ब कर लिए और उसने कौन सा कलर रिफ्लेक्ट किया, ग्रीन कलर रिफ्लेक्ट किया। मीन्स जो भी ऑब्जेक्ट जो कलर रिफ्लेक्ट करता है उसका हमको वही कलर विजिबल होता है। ठीक, तो व्हाइट Light क्योंकि जब भी ग्रीन कलर के ऑब्जेक्ट पे पड़ता है तो व्हाइट Light में सारे के सारे कलर्स होते हैं, तो उसमें से हमको ग्रीन कलर वापस से रिफ्लेक्ट होकर मिला, इसलिए हमको ग्रीन कलर दिखता है। अगर कोई ऑब्जेक्ट रेड दिख रहा है that means white light fall कराने पे उस ऑब्जेक्ट ने बाकी सारी Light अब्जॉर्ब कर ली, सिर्फ और सिर्फ रेड Light को रिफ्लेक्ट किया, इसलिए उस कलर का उस ऑब्जेक्ट का कलर हमें कैसा दिखता है? रेड कलर दिखता है। मतलब अपीयरेंस ऑफ एन ऑब्जेक्ट, किसी भी ऑब्जेक्ट के जो कलर का अपीयरेंस है वो किस पे डिपेंड करता है? एब्जॉर्प्शन और रिफ्लेक्शन पे डिपेंड करता है। एब्जॉर्प्शन और रिफ्लेक्शन पे। जिस कलर की Light को ऑब्जेक्ट रिफ्लेक्ट करेगा उस कलर की Light को ही ऑब्जेक्ट दिखेगा, और जिस कलर की Light को ऑब्जेक्ट एब्जॉर्ब कर लेगा वो कलर की Light का ऑब्जेक्ट नहीं दिखेगा। ठीक, अब देखिए अगर इस तरह से सोचते हैं, मैं ग्रीन लीफ की ही बात कर रहा हूं। अब इस ग्रीन लीफ को अगर मैं रेड कलर की Light में देखता हूं, उस केस में क्या होगा? क्या रेड कलर की Light में किसी भी तरह का ग्रीन कलर का पार्टिकल होता है? नहीं होता है। हमने देखा कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल्स सिर्फ व्हाइट में आपका सेवन कलर्स का होता है। तो जब आप बात कर रहे हैं ग्रीन लीफ की रेड कलर की Light में, तो वहां पर रेड कलर की Light में कोई भी आपका ग्रीन पार्ट नहीं है, तो आपकी कोई भी Light रिफ्लेक्ट नहीं होगी। क्यों? रेड भी जो पड़ेगी वो क्या हो जाएगी? एब्जॉर्ब हो जाएगी। इसलिए जब आप ऑब्जर्व करिएगा पूरी की पूरी रेड Light में अगर आप किसी भी ग्रीन कलर के लीफ को देखेंगे या किसी भी ग्रीन कलर के ऑब्जेक्ट को देखेंगे तो वो किस कलर का दिखेगा? ब्लैक कलर का दिखेगा। तो यहां से बेसिकली हमको समझ में आता है कि जो भी ऑब्जेक्ट दिख रहा है वो किस बेसिस पे दिख रहा है? एब्जॉर्प्शन और रिफ्लेक्शन के बेसिस पे दिख रहा है। एक एग्जांपल और देखते हैं कि कोई भी ऑब्जेक्ट हमें व्हाइट कलर का क्यों दिखता है। व्हाइट कलर का कोई भी ऑब्जेक्ट इसलिए दिखता है क्योंकि जब भी उस पर कोई Light रेज फॉल करती है वो सारी की सारी Light रेज को रिफ्लेक्ट कर देता है। That means अभी जो हमने विबग्योर देखा था, विबग्योर की जितनी भी सेवन लाइट्स हैं उन सारी की सारी लाइट्स को वो क्या कर देता है? रिफ्लेक्ट कर लेता है। इसीलिए वो कैसा कलर का दिखता है? व्हाइट कलर का दिखता है। अब ये भी क्वेश्चन आएगा, सर कोई भी ऑब्जेक्ट ब्लैक कलर का कब दिखता है? ब्लैक कलर का कोई ऑब्जेक्ट तब दिखेगा जब उस पर पड़ने वाली सारी की सारी Light को वो ऑब्जेक्ट क्या कर ले? एब्जॉर्ब कर ले, तो वो ऑब्जेक्ट किस कलर का दिखेगा? ब्लैक कलर का दिखेगा। तो दो चीज़ें क्लियर हुई, व्हाइट कलर का ऑब्जेक्ट दिखेगा जब सारी की सारी लाइट्स जितनी भी पड़ रही वो रिफ्लेक्ट कर दे और फिर वो दिखेगा व्हाइट कलर का। अगर सारी की सारी Light वो एब्जॉर्ब कर ले तो किस कलर का दिखेगा? आपका ब्लैक कलर का दिखेगा। तो यहां से एक कंक्लूजन लिख सकते हैं कि जो अपीयरेंस ऑफ कलर है वो डायरेक्टली और इनडायरेक्टली एक तरह से किस पर डिपेंडेंट है? एब्जॉर्प्शन और रिफ्लेक्शन के फिनोमेना पे डिपेंडेंट है। तो यहां से मैं लिख सकता हूं hence appearance of appearance of colour of an object of an object depends on absorption and reflection of light, reflection of light.
अब हम कलर सब्ट्रैक्शन के बारे में पढ़ेंगे, जो कि आपका लास्ट टॉपिक है। The process of determining the colour of an object in the light of single colour और mixture of colours is called colour subtraction. ठीक, पहले कुछ फॉर्मूले हैं, उस फॉर्मूले को हम देखेंगे, फिर उस फॉर्मूले से फिर हम लोग इसको समझेंगे कि एक्चुअली कलर सब्ट्रैक्शन किस तरह से यूज़ होता है। आप देखे होंगे वाइट Light की अगर मैं बात करूँ, वाइट Light में से अगर मैं रेड को सब्ट्रैक्ट करता हूँ तो ध्यान से देखिए, वाइट Light क्या है आपकी, वाइट Light की बात करूँ तो क्या है, रेड है, ग्रीन है और ब्लू है। इसमें से अगर मैं रेड को सब्ट्रैक्ट करूँगा तो क्या बचेगा, ग्रीन प्लस ब्लू। क्या बचेगा, ग्रीन प्लस ब्लू। और ग्रीन प्लस ब्लू आपको पता है क्या कलर देता है, कयान कलर देता है। ठीक, इसको मैं साइड में लिख रहा हूं। अब देखिए नेक्स्ट आप ठीक उसी तरीके से अगर मैं वाइट Light से आपका कौन सा कलर सब्ट्रैक्ट करता हूं, ग्रीन कलर सब्ट्रैक्ट करता हूं, इसका मतलब मैंने क्या किया, red plus green plus blue से मैंने क्या सब्ट्रैक्ट कर दिया, ग्रीन सब्ट्रैक्ट किया। क्या मिलेगा हमको, हमको मिलेगा यहाँ से red colour plus blue colour मिलेगा। और रेड कलर और ब्लू कलर ये हमको कौन सा कलर देता है, मैगेंटा कलर देता है, मैगेंटा कलर देता है। ठीक, और देखिए आप आगे, अगर मैं वाइट Light से, अगर मैं वाइट Light से एक बार रेड सब्ट्रैक्ट किया, ग्रीन किया, इस बार ब्लू कर देता हूं, कैसा रिजल्ट आएगा ध्यान से देखते हैं। वाइट Light को लिख सकते हैं क्या, red plus green plus blue minus blue, means क्या बचा हमारे पास, रेड प्लस ग्रीन। और रेड प्लस ग्रीन जब आप ऐड करते हो तो आपको मिलता है येलो कलर। अब देखिए ये फॉर्मूला हमने लिखा, अब हम इससे समझते हैं कलर सब्ट्रैक्शन का क्या एक्चुअली यूज़ है। ठीक, अब देखिए कुछ सबस्टेंस ऐसे होते हैं जिसमें कुछ पिगमेंट्स होते हैं जो कि किसी पार्टिकुलर टाइप्स ऑफ कलर को एब्जॉर्ब करते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे अगर मैं बात करूं तो मैं बात करता हूं अगर कोई भी शर्ट है आपकी, वो अगर ग्रीन कलर को एब्जॉर्ब कर रही है, ठीक है, तो अगर वाइट Light में आप उस शर्ट को पहन रहे हैं और वाइट Light में से ग्रीन कलर को उसने क्या कर लिया, एब्जॉर्ब कर लिया, तो फिर आपके पास कौन सा कलर बचेगा, रेड प्लस ब्लू। तो आपको किस कलर का शर्ट दिखेगा, मैगेंटा कलर का दिखा, दिखेगा। ठीक उसी तरीके से मान लीजिए कोई ऐसी शर्ट है जो आपने पहन रखी है या कोई ऐसा ऑब्जेक्ट है जो कि किस तरह के पिगमेंट रखता हो, जो कि वो ब्लू कलर की Light को एब्जॉर्ब कर लेता हो। अब उस पर अगर वाइट Light हम फोकस करेंगे, लिट करेंगे, तो उससे फिर क्या होगा, ब्लू कलर की Light को वो एब्जॉर्ब कर लेगा और फिर बचेगी सिर्फ और सिर्फ येलो Light. इसका मतलब वो ऑब्जेक्ट किस तरह का दिखेगा, येलो कलर का दिखेगा। तो यहाँ से हमको ये समझ में आता है कि किस तरीके से अलग-अलग तरह के कलर्स को अगर सब्ट्रैक्ट करते हैं एब्जॉर्प्शन के बाद, तो किस तरह से हमें ऑब्जेक्ट का अलग-अलग कलर दिखता है। आपको मैंने सारे के सारे फॉर्मूले लिखवा दिए हैं, उनको यूज़ करके और आप परमुटेट कॉम्बिनेंट करके, मतलब अलग-अलग कॉम्बिनेशन करके आप क्या कर सकते हो, अलग-अलग तरह के फॉर्मूले और बना सकते हो। तो ये पूरा का पूरा सीरीज ऑफ लेक्चर में आपका क्लास सेवेंथ का Light चैप्टर का जो पूरा का पूरा सिलेबस था मैंने कंप्लीट किया। होपफुली आपको चीज़ें समझ में आई होंगी। अगर नहीं आई होंगी तो आप ग्रुप आपका है व्हाट्सएप ग्रुप स्कूल का हमारे, उस पर आप मैसेज कर सकते हैं, उस पर आपके सारे डाउट क्लियर किए जाएंगे। आज की क्लास फिर अब यहीं तक। Thank you.